हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सारथी एजुकेटर के इस यूट्यूब चैनल पर। मैं प्रमोद आप सभी का अभिनंदन करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी बहुत बढ़िया हैं, अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और अपनी तैयारी में बढ़िया तरीके से लगे हुए हैं। पिछली क्लास में जो कि I hope आप सभी ने देखी है, acid Base और सॉल्ट का हमने बेसिक पार्ट डिस्कस किया था। मतलब कि अगर मैं थोड़ा सा इसको रिकैप करूं कुछ एक दो मिनट में, तो मैंने क्या क्या करवाया था आपको कि बेसिकली हमने पढ़ा था कि acid और Base में हम डिफरेंस कैसे पता करते हैं टेस्ट करके, कि कैसे आप बता सकते हो टेस्ट करके कौन सी चीज acid है कौन सी चीज Base है। उसके बाद में हमने कुछ टेस्ट किए, कौन कौन सा टेस्ट किया अगर आपको याद है तो, जैसे कि लिटमस पेपर टेस्ट किया, उसके अलावा फिन, फिनोल पेथलीन टेस्ट किया, उसके अलावा टर्मरिक टेस्ट किया, उसके अलावा मिथाइल ऑरेंज टेस्ट किया। तो इस तरह के टेस्ट से हम कैसे कैसे acid और Base को अलग कर सकते हैं, इसके रिलेटेड मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस बताए और कुछ बेसिक बातें भी हमने डिस्कस करी। आज की क्लास में मैं नेक्स्ट चलूंगा कि हम और किन तरीकों से acid और Base के बारे में बता सकते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट एसिड्स, Base और सॉल्ट्स की हम बात करेंगे और नेक्स्ट क्या-क्या चीजें कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि नो डाउट ये क्लास बाकी सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल रहेगी, science जहां भी आप अटेम्प्ट करते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, बट ETT Cadre के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि मैं ईटीटी को लेके ये सेशंस जो वो प्रिपेयर कर रहा हूँ ताकि आप ईटीटी में अपनी तरफ से पूरी जो वो science रिवीजन कर पाएँ जो आपने पढ़ रखा है। तो हर एक चैप्टर की दो से तीन क्लासेस जो रहने वाली हैं ताकि आपको पूरा रिकैप हो पाए, रिकॉल हो पाए थ्योरी के साथ। तो मैं एमसीक्यू के साथ साथ डिटेल भी कुछ ना कुछ कोशिश करता हूं कि मैं डिस्कस कर पाऊं ताकि आपको पता चल जाए कि उससे जुड़े हुए कॉन्सेप्ट्स क्या हैं। तो चलिए देखते हैं आज की क्लास, और उससे पहले क्वेश्चन आंसर सेशन। और ये, अब ये क्या है उसके लिए आपको पिछली क्लास देखनी पड़ेगी। तो अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो पहले पिछली वीडियो देखिए ताकि आपको पता चल पाए कि बेसिक चीजें क्या थी। और अगर आप ये पूरी वीडियो देखिएगा बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है आपके लिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सारथी परिवार का हिस्सा बनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस के जो नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो क्वेश्चन क्या है, मैंने पिछली वीडियो में कुछ क्वेश्चंस पूछे थे आपसे कि ये ये चीजें क्या है, तो उनके आंसर मैं करने जा रहा हूं। फिर हम आगे आज का सेशन शुरू करेंगे नए सिरे से। क्या white tartaric acid use in cake, तो आपको पहले मैंने बताया था कि जो केक है उस वो कैसे बनता है, तो हमने बात करी थी कि बेकिंग पाउडर डाला जाता है, ठीक है, बेकिंग पाउडर का जो है वो इस्तेमाल किया जाता है केक में, पर उसके साथ मैंने आपको बताया था कि उसमें टार्टरिक acid, टार्टरिक acid भी डाला जाता है, उसमें टार्टरिक acid भी डाला जाता है। और उसका रीजन आपसे पूछा था कि क्यों डाला जाता है, क्योंकि जो बेकिंग पाउडर है जिसका फॉर्मूला हमने पढ़ा था सोडियम बाइकार्बोनेट, आज भी मैं और चीजें डिस्कस करने जा रहा हूं, इसके रिलेटेड करूंगा नेक्स्ट आने वाले चालीस से पैंतालीस मिनट में। तो कहते हैं कि सोडियम बाइकार्बोनेट जो है ना, ये टेस्ट में खारा होता है, ये टेस्ट में क्या होता है, बिटर होता है। अब इसके टेस्ट को न्यूट्रलाइज करने के लिए ना टार्टरिक acid डाला जाता है। तो अगर आपसे पूछे कि टार्टरिक acid क्यों डाला जाता है केक में, तो ये बेसिकली सोडियम बाइकार्बोनेट के टेस्ट को न्यूट्रलाइज करने के लिए डाला जाता है, ताकि जो खारापन है वो खत्म हो जाए, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें कि स्टोन क्या होता है, बेसिकली केमिकली स्टोन क्या होता है, तो अगर मैं आपको बताऊं कि स्टोन जैसे कि किडनी स्टोन, जो जैसे पथरी पड़ जाती है, जैसे हम कहते हैं एक्चुअली आप जैसे चेक कराते हो तो जब स्टोन आता है, किडनी स्टोन आता है, ठीक है, तो किडनी स्टोन बेसिकली क्या होता है, वो कैल्शियम कार्बोनेट है एक तरह से, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है, चूना पत्थर, ठीक है। बट ये अकेला ये नहीं होता, प्लस साथ में ना ऑक्सैलिक acid होता है। मतलब जो किडनी स्टोन है वो क्या है, कॉम्बिनेशन है कैल्शियम कार्बोनेट और ऑक्सैलिक acid, that why हम इसको कहते हैं कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है। क्या बनता है, कैल्शियम ऑक्सलेट बनता है, जिसको किडनी स्टोन बोला जाता है। अब बेसिकली जो भी चीजें जिनमें कैल्शियम कार्बोनेट जैसे बीज वाली चीजें मना करते हैं, ठीक है, उसके अलावा कुछ ऐसी चीजें भी मना करते हैं। मैंने आपसे पूछा था कि जिनमें बीज नहीं होते उसका क्या रीजन था, तो उसका रीजन था कि उनमें कहीं ना कहीं ऑक्सैलिक acid होता है, जैसे कि पालक में होता है, टमाटर में होता है, ठीक है। तो इस ऑक्सैलिक acid की वजह से, ठीक है, कि हमें क्यों जो वर्जित करी जाती हैं चीजें जिनमें बीज नहीं भी होते, फिर भी जब किडनी स्टोन हो तो। तो केमिकली जो किडनी स्टोन क्या होता है, वो कैल्शियम कार्बोनेट और ऑक्सैलिक acid का मिश्रण होता है, जिसको हम कैल्शियम ऑक्सलेट कहते हैं, ठीक है। आई होप को आपको ये बात समझ में आई होगी, ठीक है। दैट्स वाई कि पालक मना करी जाती है, ठीक है। टमाटर जिसमें कि जो वो बीज तो होते ही होते हैं, उसके अलावा उसमें ऑक्सैलिक acid होते हैं, हमने पिछली वीडियो में भी ये बात करी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिंचर क्या होता है। ये आपके पिछले एग्जाम में आया है, छियासठ पैंतीस वाले एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया कि व्हाट इज टिंचर, ठीक है। टिंचर जो है वो बेसिकली एक एंटीसेप्टिक है दोस्तों, ठीक है। टिंचर क्या है, एक एंटीसेप्टिक है जो कि बेसिकली घोल होता है किसका, आयोडीन का, ठीक है, आयोडीन प्लस इथेनॉल का। आयोडीन और इथेनॉल का ये मिश्रण है। पेपर में तो ऐसे ही ऑप्शन थे, पर अगर परसेंटेज पूछे तो मैं आपको बता दूँ, दो से लेके सात परसेंट तक आयोडीन और इथेनॉल के घोल को टिंचर बोला जाता है, जो कि एंटीसेप्टिक का काम करता है। एंटीसेप्टिक मतलब कि अगर कट वगैरह लग जाए, चोट आ जाए तो उसके ऊपर लगाया जाता है, ठीक है। फिर क्वेश्चन था what is sodium bicarbonate. What is sodium bicarbonate मतलब कि इस फॉर्म में कि क्या सोडियम बाइकार्बोनेट acid है, क्या सोडियम बाइकार्बोनेट Base है, क्या सोडियम बाइकार्बोनेट सॉल्ट है। तो ये आपसे पूछा था, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि सोडियम बाइकार्बोनेट एक Base है और acid Base और सॉल्ट कुछ इंपॉर्टेंट, उसका मैं टेबल भी आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ ताकि आपको पता चल पाए कि acid Base और सॉल्ट कौन कौन से होते हैं और कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार हमें यही नहीं पता होता कि कौन सी चीज acid है, कौन सी चीज Base है, कौन सी चीज सॉल्ट है, तो कई बार इसके ऊपर Base भी क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है ऑर्डर ऑफ एसिडिटी, कि कौन ज्यादा एसिडिक है, कौन कम एसिडिक है, कौन जो वो उसका ऑर्डर बनाना था, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते क्रम में और घटते क्रम में, ठीक है। तो अगर इन तीनों में से मैं बात करूँ तो आपको अगर जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि इसमें HCl जो है वो सबसे स्ट्रॉन्ग acid है, ठीक है। और दूसरे नंबर पे हम बात करें एसिडिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, HNO3 जो है वो दूसरे नंबर पे एसिडिक है और तीसरे नंबर पे H2SO4 है। मतलब कि इसका जो एसिडिटी का ऑर्डर बनेगा सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग acid HCl होता है, ठीक है, जिसको हम हाइड्रोक्लोरिक acid कहते हैं। मैं आगे भी बताने वाला हूँ। Basically this is called the royal acid, ठीक है, इसको रॉयल acid के नाम से भी जाना जाता है। HNO3 जो है वो जिसको कहते हैं हम नाइट्रिक acid, ये दूसरे नंबर पे आता है और तीसरे नंबर पे एसिडिटी में आता है H2SO4, ठीक है। तो I hope को आपको ये पांचों के पांचों क्वेश्चन पता लगा होगा और नई चीजें सीखने को मिली होंगी, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट शुरू करते हैं। उससे पहले ये टेबल आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है आपको acid Base और सॉल्ट की कुछ बेसिक चीजें क्लियर करने में, क्योंकि अगर आपको acid Base और सॉल्ट्स के बारे में पता है तो आप बहुत सारी चीजें जो है वो अंडरस्टैंड कर पाएँगे, बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर सिर्फ अंडरस्टैंडिंग से दे पाएँगे, ठीक है। तो अब क्या, जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक acid, ये एक acid होता है और मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बताने वाला हूँ इसमें जो जो इनसे जुड़े हुए हैं, ठीक है, इनके रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वो भी मैं डिस्कस करूँगा। तो HCl जो है इसको ना रॉयल acid बोला जाता है, आप ध्यान में रखना, HCl is called royal acid because ये स्ट्रॉन्ग acid होता है, ठीक है, और कहीं ना कहीं कुछ मात्रा में हमारी बॉडी में गैस्ट्रिक जो ग्लैंड होती है वहाँ पे ये जनरेट होता है। उसके अलावा नेक्स्ट आता है HNO3।
असल में HCl और HNO3 का जो मिश्रण होता है ना, उसको एक्वारीजिया कहते हैं, एक्वारीजिया। ये भी आप ध्यान में रखना, ये भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग acid है जिसमें क्या होता है, तीन पार्ट HCl के और एक पार्ट जो है वो HNO3 का लेके ये घोल बनाया जाता है एक स्ट्रॉन्ग acid का, जिसको हम एक्वारीजिया कहते हैं। H2SO4 जो है जिसको सल्फ्यूरिक acid कहते हैं, और क्या नामों से इसको जाना जाता है, तो आप इसको क्या क्या नामों से जानते हैं अगर मैं वो बताऊं, it is also called king of chemicals, king of chemicals या किंग ऑफ एसिड्स के नाम से भी जाना जाता है, अमलादार राजा, बिकॉज ये most of the chemical reactions में यूज होता है, ठीक है। फिर उसके बाद में बोरिक acid आ गया, ठीक है, फिर कार्बोनिक acid वीक acid है। ये ऊपर वाले जो चारों acid मैंने लिखे हैं दोस्तों स्ट्रॉन्ग acid है, ये चारों के चारों, ये चारों स्ट्रॉन्ग acid है। ये कार्बोनिक acid जो है वो वीक acid है, क्योंकि ये किससे बनता है अगर मैं आपको बताऊं तो ये बनता है पानी और कार्बन डाइऑक्साइड को जब मिला देते हैं, ठीक है, तो पानी और कार्बन डाइऑक्साइड के मिलने से जो acid बनता है H two C O three carbonic acid मिलता है, बेसिकली जैसे कोल्ड ड्रिंक सोडा वाटर्स में जैसे यूज होता है, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट हम बात करें एसिडिक acid, ये वीक acid है, ऑक्सैलिक acid वीक acid है, सिट्रिक acid, ऑक्सैलिक acid कहाँ में होता था, टमाटर वगैरह में, और ठीक है एसिटिक acid हम ऑलरेडी पढ़ के आए थे, विनेगर में होता है, ठीक है। सिट्रिक acid जो है वो बेसिकली क्या होता है, खट्टी चीजों में, जैसे कि लेमन कैटेगरी में, ठीक है, सिट्रस फ्रूट में, और फॉर्मिक acid जो है मक्खी वगैरह, ठीक है। उसके बाद में सोडियम हाइड्रोक्साइड एक स्ट्रॉन्ग acid है, कैल्शियम ऑक्साइड आ गया। उसके बाद में जैसे कैल्शियम ऑक्साइड है, इसको दूसरे नाम से हम क्या नाम से जानते हैं, क्विक लाइम के नाम से, है ना। मैंने तो आप लोगों को तीन लाइम डिस्कस कराए थे, क्विक लाइम, ठीक है, और इसको क्या कहते हैं, लाइम वाटर, ठीक है, जिसको हम कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लाइम वाटर या फिर स्लैक्ड लाइम, ठीक है, क्या नाम से जानते हैं, स्लैक्ड लाइम, ठीक है। और ये आ गया, और एक तीसरी चीज इसमें और थी कैल्शियम कार्बोनेट, जिसको हम लाइमस्टोन कहते हैं, ठीक है। वो बेसिकली क्या है कि एक सॉल्ट फॉर्मेशन है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो सॉल्ट फॉर्मेशन है। जब क्या होता है कि आप क्या करते हो, सी ए ओ एच टू, जिसको हम क्या कहते हैं लाइम वाटर, इसको जब कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट कर देते हैं तो कैल्शियम कार्बोनेट बनता है दोस्तों, कैल्शियम कार्बोनेट बनता है, ठीक है, और पानी निकल जाता है। अब उसके अलावा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को एक और नाम से भी जाना जाता है, that is milk of magnesia, मतलब कि जब लूज मोशन लगे हों, ठीक है, बच्चों को या किसी को लूज मोशन लगे हो तो उस केस में ये Base जो है वो यूज किया जाता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। उसके अलावा ये एक एंटी acid भी है, ठीक है। दो चीजें इंपॉर्टेंट चीजें हैं, दो याद रखना आप, एक तो aluminium hydroxide A L two O H A L two O H three और एक ना ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इन दोनों को एंटासिड भी बोला जाता है। एंटासिड मतलब जब भी एसिडिटी होती है ना, मतलब कि पेट में जैसे एसिडिटी हो जाती है, तो उस एसिडिटी के दौरान जो बेस डॉक्टर देता है, जो केमिकल डॉक्टर देता है, वो बेसिकली क्या होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड होता है, ठीक है। उसके अलावा अमोनियम हाइड्रोक्साइड, पोटास जिसको कहते हैं हम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, और उस, इसको पोटास भी कहते हैं हम, ठीक है। और एल्यूमिना जो है वो जिसको एल्यूमिनियम ऑक्साइड कहते हैं, A L two O three, ठीक है। उसके अलावा फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं सॉल्ट कौन कौन से इंपॉर्टेंट। तो basically N H C O three जिसको हम बेकिंग पाउडर भी कहते हैं, मीठा सोडा, ठीक है, जिसको हम बेकिंग पाउडर भी कहते हैं। ये चीजें मैंने पिछली क्लास में भी डिस्कस कर चुका हूँ, रिवीजन है आपकी एक तरह से, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट, और सोडियम कार्बोनेट जो है वो ये वाला होता है जिसको हम क्या कहते हैं, आपको याद हो कि हम जिसको वॉशिंग सोडा कहते हैं, ठीक है, वॉशिंग सोडा, ठीक है, वॉशिंग सोडा कहते हैं। और एक तीसरी चीज भी हमने पढ़ी थी एन ए ओ एच, जिसको हम कास्टिक सोडा कहते हैं, ठीक है। तीन चीजें हमने पढ़ी थी। एन ए ओ एच जो है वो यहाँ पे लिखा नहीं है, सॉरी इधर ये रहा, जिसको हम कास्टिक सोडा भी कहते हैं, जो कि बेस है, ठीक है, ये आपका कास्टिक सोडा होता है, ठीक है। और देन जिप्सम आ गया, ठीक है, पिछली क्लास में भी मैं आपसे डिस्कस करके आया था कि कैल्शियम सल्फेट जो है वो एक सॉल्ट है और इसमें दो मॉलिक्यूल ऑफ वाटर होते हैं और इसको हम जिप्सम कहते हैं। अब जिप्सम जो है वो प्लास्टर ऑफ पेरिस में कन्वर्ट हो जाता है जब इसको तीन सौ तिरानवे केल्विन टेम्परेचर पे हीट किया जाता है, तो डेढ़ मॉलिक्यूल ऑफ वाटर निकल जाता है और आधा मॉलिक्यूल ऑफ वाटर रह जाता है, ये कैल्शियम सल्फेट जो है वो प्लास्टर ऑफ पेरिस है, ठीक है। सोडियम क्लोराइड नमक आपको पता है। उसके अलावा मोस्ट इंपोर्टेंट ध्यान रखना दोस्तों कि जो ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है, मैं आगे भी डिस्कस करूंगा इस चीज को थोड़ा सा और, चौबीस मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जिसकी वजह से फिटकरी चमकती है, तो ये सबसे ज्यादा सिर्फ और सिर्फ फिटकरी में ही होते हैं, चौबीस molecule of crystalline water of crystallization जो होते हैं। देन आ गया ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीच करने के काम आता है, ये चीज भी हम पीछे जो है वो बेसिकली पढ़ के आ चुके हैं, C A O C L two मतलब कि ब्लीचिंग पाउडर बनता है जब इसको हम आगे रिएक्ट कर देते हैं सीएल के साथ। सोडियम बेंजोएट, ये भी एक तरह का प्रिजर्वेटिव है। सोडियम बेंजोएट क्या है, प्रिजर्वेटिव है, मतलब कि अगर मैं आपसे कहूं कि खाने पीने चीजों को बचाना हो तो हमें पता है कि खाने पीने की चीजों को बचाने के लिए उसमें क्या क्या डाला जाता है। एक तो नम, हम नमक डाल देते हैं, जैसे अचार है, अगर आप अचार में नमक डालते हो तो कहीं ना कहीं वो प्रिजर्वेटिव का काम करता है, उसको खराब होने से बचाता है। उसी तरह से अगर मैं बात करूं विनेगर भी हम डालते हैं, ताकि विनेगर डालते हैं ताकि वो खराब ना हो। इसी तरह से एक कॉमनली यूज्ड प्रिजर्वेटिव जो है वो सोडियम बेंजोएट है, ठीक है, C six H five C O O N A, ठीक है, जिसको हम सोडियम बेंजोएट बोलते हैं। और पोटासियम नाइट्रेट ये एक तरह का जो है वो क्या है, एक्सप्लोजिव्स में यूज होता है, ठीक है, ये एक्सप्लोजिव सब्सटेंसेस में यूज होता है। मतलब कि जितने भी, जैसे आपको अगर याद हो कि एक पटास होती है घरों में, जैसे उसमें कुछ लिक सॉल्ट वो डालते हैं, पाउडर डालते हैं, उसमें से एक सॉल्ट जो होता है वो पोटेशियम नाइट्रेट होता है, ठीक है, जैसे कि पशुओं को डराने के लिए जैसे यूज करते हैं। तो ये था बेसिक फंडामेंटल चीजें। और आज की क्लास शुरू करता हूं। अब तक जो बातें करी मैंने वो पिछली क्लास का रिवीजन पार्ट भी था और आपकी कुछ अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने के लिए भी था कि कौन कौन सी चीज बेसिकली acid, Base और सॉल्ट होती है जो आपको याद रखनी चाहिए, जो कि एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो मैंने उसका एक टेबल जो है वो क्रिएट कर दिया था, तो आप इसको लर्न कर लीजिएगा बढ़िया से। तो आज के क्लास में पहला जो कॉन्सेप्ट मैं शुरू करने जा रहा हूँ वो है कि नेक्स्ट हम कैसे बता सकते हैं कि एक तो हमने बात करी कि हम टेस्ट करके बता सकते हैं, ठीक है, और एक हमने बात करी कि हम टेस्ट करके बता सकते हैं कि कौन सी चीज acid और Base है। बट उसके अलावा भी और तरीके हैं जिससे हम acid और Base के बीच में डिफरेंस पता कर सकते हैं। तो सबसे पहला पर्सन जो था उन्होंने आरहीनियस ने एक थ्योरी दी। आरहीनियस ने बताया कि क्या चीज acid होती है और क्या चीज Base होती है। तो इनका ना एक सिंपल सा फंडा था, जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे पास ना वाटर है, सपोज करो, ठीक है, वाटर में से जब बिजली पास करते हैं ना तो पानी टूट जाता है H प्लस में और OH माइनस आयन में, ठीक है, OH माइनस आयन में, मतलब कि हाइड्रोजन आयन में और हाइड्रोक्साइड आयन में। तो जैसे ही आप किसी भी acid को सॉल्यूशन में डालते हो, बेसिकली पानी में डालते हो, तो अगर वो H प्लस आयन की मात्रा बढ़ा देता है, अगर वो H प्लस आयन की मात्रा को बढ़ा देता है बहुत ज्यादा, तो वो बेसिकली acid होता है, ठीक है। और अगर कोई हाइड्रोक्साइड आयन OH माइनस आयन की मात्रा को बढ़ा देता है तो वो क्या होता है, बेसिकली Base होता है। तो उसने बोला कि आरहीनियस acid क्या होते हैं, the species that can donate a proton, एक प्रजाति जो प्रोटॉन दान कर दी है, बिल्कुल नहीं कर दी प्रोटॉन दान, ठीक है। Species that can accept a proton, जेड़ी की लेंदी है, ठीक है। The source OH ion in water, OH ion the source जो है वो क्या होता है, वो Base होता है। OH आयन जेड़े है वो इंक्रीज कौन करता है, Base करता है। सोर्स ऑफ H प्लस आयन, बिल्कुल जी हाँ, H प्लस आयन दी जेड़ी मात्रा है वो इंक्रीज करन दा कम कर देने acid, ठीक है। तो पता चला आपको, तो H प्लस आयन जो बढ़ा देते हैं किसमें, सॉल्यूशन में, तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, acid कहते हैं। तो आर्हेनियस ने बताया कि जो H प्लस आयन की मात्रा को इंक्रीज करते हैं, H प्लस आयन की मात्रा को, तो वो क्या होते हैं, acid. तो ठीक है, आप, अ, उस चीज को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करिएगा। मैं हिंदी पंजाबी मिक्स रखूंगा कि आप जो हिंदी जो वो पढ़ने वाले, अ, जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, और जो इंग्लिश और पंजाबी में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, सभी इस चीज को अंडरस्टैंड कर पाए, ताकि आप पंजाब एग्जाम्स दे रहे हैं, whether you are, uh, fighting for government exam, central government exam, ताकि आपकी science जो है वो हो जाए। आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करेगा, ठीक है। Language doesn't matter because science is the subject of understanding, ठीक है। बेसिकली इंग्लिश का ही रहता है, पर आप पंजाबी और हिंदी में भी लर्न कर पाए, चीजों को सीख पाए, मैं पूरा प्रयास करूंगा ऐसा, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर आपको मिल जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। फिर दूसरे पर्सन आए जिनका नाम था ब्रॉन्स्टेड और लॉरी, ठीक है। ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने क्या बताया कि जब भी आप किसी सॉल्यूशन में, जब भी आप किसी सॉल्यूशन में क्या है, acid डालते हैं, मान लो कि पानी में, सपोज करो ये पानी है, पानी में अगर आप acid, किसी घोल में अगर आप acid डालोगे तो इस acid जो होता है ना वो बेसिकली H प्लस आयन डोनेट करता है, ठीक है, H प्लस आयन डोनेट करता है, ठीक है। और Base जो होता है वो H प्लस आयन जो है वो लेता है, जो Base होता है वो H प्लस आयन जो है वो एक्सेप्ट करता है, ठीक है, ये H प्लस आयन ले लेता है। तो अगर इसमें से वो पूछ रहा है कि इस रिएक्शन में से कौन सी चीज acid है, तो आप ध्यान से देखिए, पानी ने ना, पानी ने OH माइनस में और H प्लस में टूट कर ये H प्लस तो दे दिया इसको, जब इसने इसको H प्लस दिया तो ये हो गया NH4 प्लस, मतलब कि एक हाइड्रोजन प्लस इसमें ऐड हो गया और इसका एक हाइड्रोजन निकल गया तो ये इसमें कन्वर्ट हो गया। तो इसका मतलब यहाँ पे H2O जो है वो एज ए acid काम कर रहा है और NH3 जो, वैसे तो देखो हमने बोला है, हम पीछे भी पढ़ के आए हैं कि पानी तो ना acid है ना Base है, न्यूट्रल है पानी, पर एक तीसरी कैटेगरी भी होती है दोस्तों जिसको हम कहते हैं एम्फोटेरिक, ठीक है, आप ध्यान में रखना। एम्फोटेरिक क्या होते हैं, जो acid का भी काम करते हैं, जो Base का भी काम करते हैं। तो वाटर कुछ ऐसा ही है, वो अपने बगल की जो कंपनी है ना उसको देख के बदल जाता है। अगर पास में कोई Base पड़ा हुआ है, स्ट्रॉन्ग Base नहीं है, वीक Base है, तो वो acid की तरह काम करने लग जाएगा। अगर साथ में कोई जो वो स्ट्रॉन्ग acid पड़ा हुआ है, जब वीक acid पड़ा हुआ है, तो वो Base की तरह काम करने लग जाएगा। तो यहाँ पे जो पानी है ना वो एज ए acid काम कर रहा है, जिसको हम कहते हैं ब्रॉन्स्टेड लॉरी acid. तो अब अगर मैं थोड़ा सा आपको क्लैरिफाई करूं तो ये acid है, ठीक है, इसने हाइड्रोजन दिया और लिया किसने, अमोनिया ने। तो ये वाली जो चीज है ना ये बन गया इसका कॉन्जुगेट, इसका कॉन्जुगेट Base बन गया दोस्तों, ठीक है, ये क्या बन गया, इसका कॉन्जुगेट Base बन गया।
ठीक है, कॉन्जुगेट Base क्या होते हैं, जो H प्लस ले लेते हैं, दे देते हैं, ठीक है, देने मतलब कि H प्लस जो वो डोनेट करने का जो काम करते हैं वो एसिड्स होते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो ये इसने, इसने क्या करे, अभी इसने यहाँ से प्रोटॉन ले लिया, ठीक है, तो ये इसमें कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये, अब अगर इस साइड पे हम बात करें तो अब ये एज acid काम करेगा, ठीक है, तो ये इस कॉन्जुगेट acid बन गया, सॉरी, ठीक है, और ये वाला जो वो कॉन्जुगेट Base बन गया, ठीक है, ये कॉन्जुगेट Base बन गया। अब ये एज ए बेसिक काम करेगा, ठीक है। तो कुल मिला के क्या है कि यहाँ पे acid Base का कॉन्जुगेट पेयर पड़ा होता है, ठीक है, कि ये पहले एसिडिक था, इसने क्या किया, यहाँ से क्या किया, एक प्रोटॉन दे दिया, और प्रोटॉन देने के बाद ये कन्वर्ट किसमें हो गया, कॉन्जुगेट Base में कन्वर्ट हो गया। ये Base था और इसने एक प्रोटॉन लिया और प्रोटॉन लेने के बाद में कॉन्जुगेट acid में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पे जो वाटर है ना वो एक क्या है, ब्रॉन्स्टेड लॉरी acid है। तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट क्या था ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तीसरे पर्सन थे जिनको हम कहते हैं लुईस। लुईस दा ने क्या बोला, उन्होंने बताया कि हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन के ऊपर Base, ठीक है। तो जो acid होते हैं ना, वो मैंने आपको जैसे बताया था कि वो भूखे होते हैं, क्या होते हैं वो, इलेक्ट्रॉन जो है वो लेते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं, उनको ना इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है, वो भिखारी की तरह काम करते हैं इलेक्ट्रॉन लेने के लिए। मैंने ये बात पिछली क्लास में भी डिस्कस करी थी। और जो Base होते हैं दोस्तों वो क्या करते हैं, वो इलेक्ट्रॉन लॉस करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन देते हैं, छोड़ते हैं। तो लुईस ने क्या बताया कि substance that donate a pair of electron, जो इलेक्ट्रॉन दे देता है, ठीक है, form a coordinate covalent bond, bond बनाता है एक स्ट्रॉन्ग वाला, वो क्या होते हैं। तो मैंने अभी बताया कि जो acid होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, ठीक है, सॉरी गेन करते हैं। Acid क्या होते हैं, उनको इलेक्ट्रॉन चाहिए चाहिए। तो उसने बोला कि जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है वो क्या होता है, तो जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है वो बेसिकली Base होता है, ठीक है, तो वो लुईस Base होते हैं, ठीक है। तो I hope कि आपको तीनों कॉन्सेप्ट समझ में आ गए जिससे हम acid Base और इनके बारे में बताते हैं, ठीक है। पहला कॉन्सेप्ट आर्हेनियस ने दिया, दूसरा कॉन्सेप्ट जो आपका ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने दिया, और तीसरा कॉन्सेप्ट जो आपका किसने दिया, लुईस अंकल ने दिया, ठीक है। चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं और उसके बाद में हम बात करते हैं कि water of crystallization of vitriols क्या होते हैं, ठीक है। कहते हैं कि which of the following salt does not contain water of crystallization. Water of crystallization इनमें से किसमें नहीं होता, तो वो तभी पता चलेगा जब आपको इनके फॉर्मूले बताओ। तो पहले हम ब्लू वाइट्रोल लिखते हैं और मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा कि वाइट्रोल्स क्या होते हैं, ठीक है। तो पहले मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ ब्लू वाइट्रोल का, वो होता है कॉपर सल्फेट, ठीक है, into five molecule of water, पाँच पानी के मॉलिक्यूल। और इसको ना देसी भाषा में नीला थोथा भी कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं इसको? नीला थोथा, ठीक है, नीला थोथा भी इसको कहते हैं, जो कि बाग वगैरह में डाला जाता है। आप अगर खेती से जुड़े हुए हैं तो आपको पता होगा। फिर आता है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा क्या होता है, हम पीछे भी पढ़ के आए थे, N A C O three sodium carbonate and ten molecule of water, ये भी हम पढ़ के आए थे। वॉशिंग सोडा क्या होता है, ये मैं आपको बता के आया था। वॉशिंग सोडा होता है, ठीक है, सॉरी मैंने ये उल्टा लिख दिया दोस्तों, ये है आपका वॉशिंग सोडा और बेकिंग सोडा होता है sodium bicarbonate N A H C O three, ये सोडियम बाइकार्बोनेट है, बेकिंग सोडा होता है, ठीक है, मीठा सोडा जिसको कहते हैं। और जो वॉशिंग सोडा होता है वो ये होता है सोडियम कार्बोनेट दस मॉलिक्यूल वाटर, ठीक है। और जिप्सम भी हम पीछे पढ़ के आए हैं, फॉर्मूला आपको मैंने दिखाया था, सी ए एस ओ फोर और दो मॉलिक्यूल ऑफ वाटर। तो उसने बोला कि वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन किसमें नहीं है, तो आपके सामने है, देखो इसमें नहीं है, और ये क्या है, बेकिंग सोडा है, तो ये आपका आंसर हो गया। तो ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का रोल क्या है, मैंने ये बताई थी बात कि ये चमक पैदा करता है, किसी भी सॉल्ट में ये क्या पैदा करता है, चमक पैदा करता है, ठीक है। जो चमक होती है, जैसे कि कॉपर सल्फेट नीला सफेद सा चमकता है, ठीक है। इसी तरह से आपने देखा होगा घरों में वॉशिंग पाउडर जो होता है वो चमकता है दोस्तों, ठीक है, वो चमकदार होता है, उसमें अलग ही एक चमक होती है, ठीक है। और इसी तरह से जो जिप्सम है वो भी चमकती है, ठीक है। तो जैसे कि जिप्सम कहाँ यूज करते हैं, क्या है, वो हम सारी बातें मैं आपके सामने ये प्रेजेंट करता हूँ। ये देखिए, अब उससे पहले मैं आपसे बात कर रहा था कि वाइट्रोल्स क्या होते हैं। वाइट्रोल के बारे में हम बात करेंगे तो वाइट्रोल्स जो है ना वो बेसिकली एक हार्श कंपाउंड होता है, ठीक है, हार्श केमिकल होता है। हार्श मतलब एक, एक तरह से विनाशकारी होता है। जैसे कि ये सल्फ्यूरिक Acid है, अब इस सल्फ्यूरिक Acid को ऑयल ऑफ वाइट्रोल्स कहते हैं, ठीक है, क्या है, विनाशकारी तेल कहते हैं इसको। ऑयल ऑफ वाइट्रोल मतलब ये एक तरह से ना विनाशकारी तेल है ये, ठीक है, मतलब कि बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग Acid होता है ये, नुकसान हो जाते हैं इससे, अगर बॉडी पे गिर जाए, कहीं गिर जाए, चीजों पे गिर जाए तो नुकसान कर देता है वाइट्रोल। और बेसिकली जितने भी वाइट्रोल है ना वो वो कंपाउंड होते हैं जो कि एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करने पे बनते हैं, मतलब कि सल्फ्यूरिक Acid से रिएक्ट करके जो कंपाउंड बनता है उसको वाइट्रोल्स कहते हैं। जैसे कि ये है, इसको नीला थोथा कहते हैं, और ये दोस्तों ब्लू वाइट्रोल है, ठीक है, ये ब्लू वाइट्रोल है। तो मैं ज्यादा डिटेल में जाने के बजाय आपको यहाँ लिखा हुआ ही दिखाता हूँ। ये एच टू एस ओ फोर है जिसको ऑयल ऑफ वाइट्रोल्स कहते हैं।
उसके अलावा ग्रीन वाइट्रोल क्या है, F E S O four, ये आपके सामने पड़ा, ये वाला ग्रीन वाइट्रोल। और इसमें कितने मॉलिक्यूल ऑफ वाटर होते हैं वो मैं बता देता हूं आपको, सात पानी के मॉलिक्यूल होते हैं। फिर आता है रेड वाइट्रोल, ये रहा आपके सामने, ठीक है, लाल रंग का जो विट्रियोल्स है, वाइट्रोल विट्रियोल्स जो भी आप बोलते हो इसको, ठीक है, इसमें सात पानी के मॉलिक्यूल होते हैं। ब्लू विट्रियोल्स जो है वो कॉपर कार्बोनेट होता है, सल्फेट होता है सॉरी। इसमें क्या है, ये सारे ना H two S O four के साथ रिएक्ट करने पे बने हैं। मेटल को H two S O four के साथ रिएक्ट करवाया, कॉपर को, कोबाल्ट को, आयरन को, फिर जिंक जो है वो जब रिएक्ट करता है तो जिंक सल्फेट बनाता है, और इसमें भी सेवन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर होते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के ये सारे विट्रियोल्स है, आपके सामने इनके फॉर्मूले हैं, आपके सामने इनके रंग भी दिखा रखे हैं मैंने, ब्लू, व्हाइट, ठीक है, ग्रीन और रेड। चलिए आगे नेक्स्ट चलते हैं। कहते हैं कि इनमें से हाइड्रा acid क्या होते हैं। देखो दोस्तों, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि acid को डिवाइड करने के चार तरीके हैं। वैसे acid को चार तरीके से डिवाइड किया जाता है कि क्या क्या चीज है, कैसे कैसे है। तो पहला तरीका acid को डिवाइड करने का जो वो रहता है वो बेसिकली रहता है, हमने जैसे पिछली क्लास में भी मैंने आपको बताया था कि अगर मुझे बताना हो कि acid कौन कौन से है, तो पहला तरीका तो रहता है कि ऑर्गेनिक acid है कि मिनरल acid है, ऑर्गेनिक है कि मिनरल है, ठीक है। ऑर्गेनिक acid कौन से होते हैं जो कि कुदरती तौर पे पैदा होते हैं, और मिनरल acid ये होते हैं जो कि लैब में बनाए जाते हैं, कि जैसे कि H C L, H two S O four, ये जैसे कि ये मिनरल है, ये मिनरल acid है, ये मिनरल acid है, ये मिनरल acid है, ये सारे मिनरल acid हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद में दूसरे जो acid आते हैं वो आता है H प्लस की प्रेजेंस और H की और ऑक्सीजन की प्रेजेंस के आधार पे, उनको क्या बोलते हैं, हाइड्रा acid और ऑक्सो acid, ठीक है। क्या बोलते हैं, ऑक्सो और हाइड्रा acid, ठीक है। ऑक्सो और हाइड्रा acid क्या होते हैं, वो acid जिसमें हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन नहीं होता, ठीक है, उनको क्या कहते हैं, हाइड्रा acid. ऑक्सो acid जो होते हैं जिनमें सिर्फ ऑक्सी, ऑक्सीजन होता है, या ऑक्सी एसिड्स। तो आप इसमें से देखो कि किसमें ऑक्सीजन नहीं है, तो HCl में ऑक्सीजन नहीं है दोस्तों, इस वजह से इसको ऑक्सो हाइड्राइड acid कहते हैं, हाइड्रा acid नहीं कहते, ठीक है, सॉरी हाइड्रा acid कहते हैं, ऑक्सो acid नहीं कहते, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन है तो ये ऑक्सो acid है, ये ऑक्सी acid है, ये ऑक्सी acid है, और ये क्या है, हाइड्रा acid है। उसके अलावा acid को जो वो आगे डिवाइड करने का तरीका जो है वो क्या है, कंसंट्रेशन बेस्ड होता है, ठीक है, कि डिल्यूट acid है कि कंसंट्रेटेड acid है, मतलब कि उसमें क्या कितनी मात्रा जो है वो उस acid की है, कितना स्ट्रोंग acid है कि कितना वीक acid है, उसके ऊपर बेस्ड भी जो है वो इसको हम बांट सकते हैं, ठीक है। फिर उसके अलावा इलेक्ट्रॉन देने और इलेक्ट्रॉन लेने के हिसाब से भी आप acid को बता सकते हो कि कौन सा acid जो है वो है और कौन सा चीज Base है। तो कुछ इस तरीके से हम acid और Base के अंदर डिस्टिंक्शन करते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, एक्वारीजिया। ऑलरेडी पीछे अभी मैं स्टार्टिंग में डिस्कस कर चुका हूं आपसे कि एक्वारीजिया क्या होता है। असल में एक्वारीजिया क्या होता है, ये HCl का और HNO3 का मिश्रण है, ठीक है, जिसमें ना अभी इसको याद रखना है तो सिंपल तरीका बताता हूँ। तीन यहाँ लगा हुआ है, यहाँ पे तीन नहीं लगा हुआ, एक लगा हुआ है, तो तीन हिस्से इसके और एक हिस्सा इसका, ये तीन इधर लगा है तो लेने इसके तीन हिस्से हैं। कि अगर आप ना 100 एम एल का घोल बनाते हैं तो 100 एम एल के घोल में 75 एम एल एच सी एल ले लोगे और 25 एम एल जो है वो क्या ले लोगे, एच एन ओ थ्री मतलब कि नाइट्रिक Acid ले लोगे। तो ये तीन अनुपात एक में जो घोल बनता है ना, इसको हम दोस्तों एक्वारेजिया बोलते हैं। और ये बहुत ही स्ट्रोंग Acid होता है, ये मेटल वगैरह को पिघलाने में काम आता है। गोल्ड प्लेटिनम वगैरह जो मेटल होते हैं ना, उनको अगर पिघलाना हो तो उसके काम आता है। तो कंसर्न थ्री पार्ट जो है वो किसके लेने होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक Acid के, और एक पार्ट जो वो किसका लेना होता है, नाइट्रिक Acid का। तो ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे हम बात करते हैं कि पीओपी क्या होता है। देखो हम पीछे पढ़ के आए हैं, जिप्सम क्या था कि कैल्शियम सल्फेट और टू मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जो थे वो जिप्सम था, ठीक है। I hope कि मेरी स्पीड सही है, ठीक है, आपको चीजें समझ में आ रही हैं, ठीक है। तो ये जिप्सम था और अब जब इस जिप्सम को गर्म कर देते हैं तीन सौ तिरानवे डिग्री सॉरी केल्विन पे, तीन सौ तिरानवे केल्विन पे, तो होता क्या है, इसमें से ये पानी निकल जाता है। कितना, आधा मॉलिक्यूल, डेढ़ molecule, SO4 half molecule of water बच जाता है और बाकी जो है वो पानी निकल जाता है बाहर, ठीक है, थ्री बाई टू मॉलिक्यूल बाहर निकल जाते हैं। तो ये जो बनता है ना, इस चीज को हम कहते हैं पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं पीओपी। और कहाँ कहाँ यूज होता है आपके सामने है, देखो बोन, अगर किसी की फ्रैक्चर आ जाए बॉडी में, जैसे हाथ टूट जाता है, पैर टूट जाता है, तो ये देखो ये जो प्लास्टर लगा हुआ है ये बेसिकली पीओपी का होता है। उसके अलावा बहुत बढ़िया अच्छे सुंदर मूर्तियां बनाने के लिए इसका यूज होता है। उसके अलावा ना जो वॉल की सीलिंग होती है, जैसे ऊपर दीवार में डिजाइन बनाते हैं, वो डिजाइन बेसिकली क्या होता है, वो पीओपी का बना होता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है ये। कहता है कि जब Acid रिएक्ट करता है मेटल के साथ, देखो जब भी ना आप मेटल को रिएक्ट करवाएँगे Acid के साथ तो एक ना सॉल्ट बनता है। और आप ध्यान में रखना जो ये सॉल्ट बनता है Acid का मेटल के साथ, जो मेटल ऑक्साइड या कुछ भी बनता है, जैसे मान लो कि मैंने जिंक लिया और जिंक को मैंने रिएक्ट करवा दिया एच टू एस ओ फोर से दोस्तों, तो क्या बनेगा, जिंक सल्फेट बन जाएगा, Z N S O four बन जाएगा, ठीक है। प्लस ना हाइड्रोजन गैस निकलती है, ये ये रिएक्शन है, ये मैंने आपके सामने जो लिखी ये रिएक्शन है। ये जो जिंक सल्फेट बना है, ठीक है, ये क्या है, सॉल्ट है, ठीक है। अब जो ये बना ना, तो ये हाइड्रोजन गैस का पता कैसे चलेगा? तो उसने बोला कि इसका पता चलाना है तो कैसे चलाना है, तो देखो एक्सपेरिमेंट है आपके सामने। तो जैसे ये बब्बल निकलते हैं ना हाइड्रोजन गैस के, और हम जलती हुई मोमबत्ती को पास में लेके आते हैं, तो उस हाइड्रोजन गैस के बब्बल से ये मोमबत्ती बुझ जाती है, बंद हो जाती है। तो कहते हैं कि एक मोमबत्ती जला के हम पता कर सकते हैं कि हाइड्रोजन गैस जो है निकली है। क्या है कि ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਤੇਜ਼ਾਬ ਇੱਕ ਧਾਤ ਨਾਲ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਲੂਣ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, सामने आपके हाइड्रोजन गैस निकलती है। हाइड्रोजन ਦੀ मौजूदगी ਦਾ पता ਕਿਵੇਂ कर सकते हैं? तो वो पता करने का तरीका क्या है, जलती हुई मोमबत्ती पास में लेके जाओ, वो बुझ जाएगी अगर हाइड्रोजन गैस निकल रही होती है तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, सोडियम कार्बोनेट जो है वो एक बेसिक सॉल्ट है, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट क्या है, ये देखो सोडियम कार्बोनेट Na2CO3, ठीक है। इसमें 10 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर भी होते हैं वैसे, ठीक है। तो ये एक क्या है, बेसिक सॉल्ट है। वो कहता है कि ये एक बेसिक सॉल्ट है, क्यों? क्योंकि देखो आपको अगर ये पता करना है कि कोई चीज बेसिक सॉल्ट बनेगा कि एसिडिक बनेगा, तो उसके लिए ना पहले इस टेबल को देखिए आप। देखिए इस टेबल में क्या बता रखा है, मैं एक एक एग्जांपल भी देने की कोशिश करूंगा कि अगर आप strong acid strong base reaction करते हैं, जैसे कि स्ट्रॉन्ग acid लेते हैं हम HCl, HCl क्या है, हाइड्रोक्लोरिक acid, उसकी रिएक्शन कर दो आप स्ट्रॉन्ग Base NaOH के साथ, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो इस रिएक्शन के बाद क्या बनेगा, सोडियम क्लोराइड बनेगा, नमक बनेगा और पानी बाहर निकल जाएगा। तो देखो पानी निकल गया और न्यूट्रल सॉल्ट बनता है, मतलब कि सोडियम क्लोराइड जो है ना acid होता है ना Base होता है, ये एक न्यूट्रल सॉल्ट है। तो मतलब स्ट्रॉन्ग acid स्ट्रॉन्ग Base से क्या बनते हैं, न्यूट्रल सॉल्ट बनते हैं। इसी तरह से अगर वीक बेसिस की बात करें तो जैसे देखो कि अगर मैं वीक Base की बात करूं तो वीक Base की बात करें तो आप ले लो NH3, NH3 एक वीक Base है, ठीक है, प्लस इसकी रिएक्शन कर दें वीक acid के साथ तो CH3COOH, acetic acid एक वीक acid है। इन दोनों की रिएक्शन के बाद में क्या बनता है, इन दोनों की रिएक्शन के बाद में बनता है CH3COO NH4 बन जाता है, ये बन जाता है। और ये क्या है, ये जो वो बेसिकली Base होता है। तो मतलब उसने बोला कि अगर आप वीक Base वीक acid से रिएक्ट करते हो तो acid भी बन सकता है, Base भी बन सकता है, न्यूट्रल सॉल्ट भी बन सकता है, और प्लस जो है वो इसमें से रिएक्शन में पानी निकलता है तो बाहर निकल जाता है, ठीक है। अब इसी तरह से अगर कहता है कि स्ट्रॉन्ग acid, स्ट्रॉन्ग acid जैसे कि मैं क्या लूं स्ट्रॉन्ग acid, सपोज करो कि हम NaOH ले लेते हैं, ठीक है, या HCl ले लेते हैं। स्ट्रॉन्ग acid जो है वो, सॉरी NaOH तो Base है, स्ट्रॉन्ग acid में हम HCl ले लेते हैं सपोज करो, ठीक है। तो इसको रिएक्ट कर देते हैं हम वीक Base के साथ, किसके साथ, NH3 के साथ। तो इस रिएक्शन में क्या बनेगा, अमोनियम क्लोराइड बन जाएगा, NH4Cl बन जाएगा और प्लस पानी निकलता है तो निकल जाएगा, नहीं तो जरूरी नहीं है, ठीक है। तो कुल मिला के अमोनियम क्लोराइड बन गया, ठीक है। तो ये अमोनियम क्लोराइड जो बना NH4Cl, ये जो है वो एसिडिक सॉल्ट है, ठीक है। तो कुल मिला के जब भी आप एक स्ट्रॉन्ग acid को वीक Base से रिएक्ट करते हैं तो एसिडिक सॉल्ट बनता है। फिर आ गया स्ट्रॉन्ग Base, तो स्ट्रॉन्ग Base मैंने बोला कि मैं स्ट्रॉन्ग Base ले लेता हूँ NaOH, ठीक है। और वीक acid क्या ले लेते हैं हम, वीक acid के तौर पे ले लेते हैं हम C H three C O O H, ये वीक acid है। तो क्या होता है, यहाँ से H, यहाँ से OH बाहर निकल जाता है, पानी निकल जाता है मतलब रिएक्शन में, और क्या बन जाता है, एसीटेट, सोडियम एसीटेट बन जाता है, NOA बन जाता है। और ये क्या है, एक बेसिक सॉल्ट है, ठीक है। तो एसिडिक बनेगा कि बेसिक बनेगा वो आप ऐसे बता सकते हैं। तो पिछले क्वेश्चन क्या था वो पढ़ते हैं। कहते हैं कि सोडियम कार्बोनेट जो है वो एक बेसिक सॉल्ट है, ठीक है। और क्योंकि ये किससे बनता है वो उसने पूछा है कि ये किससे बनता है, तो बेसिक सॉल्ट किससे बनेंगे दोस्तों, बेसिक सॉल्ट बनेंगे जब Base स्ट्रोंग हो, ठीक है। तो स्ट्रोंग Base हो और वीक acid हो, मतलब कि हम अगर स्ट्रोंग Base लेते हैं और वीक acid लेते हैं तो आपका जो वो सोडियम कार्बोनेट बन जाता है, ठीक है। तो Na2CO3 बन जाता है अगर हम क्या लेते हैं, स्ट्रोंग acid लेते हैं, सॉरी स्ट्रोंग Base लेते हैं और वीक अगर acid लेंगे तो हमारे पास सोडियम कार्बोनेट बन जाएगा, ठीक है। तो स्ट्रोंग Base में क्या लोगे आप, स्ट्रोंग Base में आप NaOH ले लोगे, ठीक है। और वीक acid में क्या लोगे, वीक acid में क्या है, आप क्या ले सकते हो, जैसे कि C H three C O O ले सकते हो, सी ओ ओ, एच ले सकते हो। पानी निकलेगा, एक और रिएक्शन होगी तो वो सोडियम बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट हो जाएगा, मल्टीपल रिएक्शन में हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। बहुत ज्यादा डीप रिएक्शंस में जाने की आपको जरूरत नहीं है। आप अगर इस टेबल को अंडरस्टैंड कर लेते हैं ना, ये रिएक्शंस मैंने एग्जांपल के तौर पे दिया, आप अगर ये भी नहीं रखते हैं ध्यान में तो, तो कोई बात नहीं है। आपको इतना पता चल गया होगा कि जो चीज स्ट्रोंग होगी ना उसका सॉल्ट बनेगा। Acid स्ट्रोंग है तो सॉल्ट एसिडिक बनेगा, Base स्ट्रोंग है तो बेसिक बनेगा, अगर दोनों स्ट्रोंग है तो न्यूट्रल बनेगा, और अगर दोनों वीक Base है तो न्यूट्रल भी बन सकता है, बेसिक भी बन सकता है और एसिडिक भी बन सकता है, ठीक है। लाइम वाटर, लाइम वाटर क्या होता है आप सभी को पता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, ठीक है, N C A O H two होता है। अब ये मिल्की हो जाता है जब क्या होता है, when carbon dioxide is pass due to the formation of, इसमें से आप जब ना कार्बन डाइऑक्साइड पास करते हो ना दोस्तों, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड पास करने पर ये बन जाता है कैल्शियम कार्बोनेट में कन्वर्ट हो जाता है और साथ में ना पानी निकल जाता है। और कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है, ये लाइमस्टोन होता है, ठीक है, लाइमस्टोन होता है। और इस रिएक्शन की प्रेजेंस को पता चल जाता है क्योंकि जो ये दूधिया हो जाता है, दूधिया। तो क्या कह रहा है कि इस रिएक्शन में किस चीज की फॉर्मेशन होती है, कैल्शियम कार्बोनेट की फॉर्मेशन होती है। और अगर मैं आपको बता दूं कि जैसे ना पुराने टाइम में कली करते होते थे, कहाँ पे, दीवारों पे। तो जब दीवारों पे कली करते हैं ना तो क्या करते हैं, पहले ना आप कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको हम क्या कहते हैं, क्विक लाइम कहते हैं, इसको ना पानी में घोला जाता है। जब इसको आप पानी में घोलते हो ना तो हीट निकलती है। ये एक रिएक्शन एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। आप ना जिन्होंने ये करके देखा है या जिनको घर में ऐसा पहले कली करते थे बड़े से मटके में, तो बड़े से मटके में जब कली करते हैं, मतलब कि पानी डालते हैं और कली को भिगोते हैं ना, तो बहुत ऐसे फ्यूम्स निकलते हैं, गर्मी निकलती है। तो क्या फॉर्मेशन होती है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। अब ये ना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को पोत देते हैं दीवार पे ऐसे, ठीक है, दीवार पे पोत देते हैं पर फिनिशिंग नहीं आती। दो से तीन दिन के बाद ना चमकने लग जाता है सफेद सफेद। उसका रीजन क्या है कि दो से तीन दिन के बाद वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है, करता है, करता है। रिएक्ट करने के बाद में वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट में, जो कि चमक पैदा करता है, जो कि लाइमस्टोन है, और साथ में पानी निकल जाता है। ठीक है, आई होप कि आपको ये बात समझ में आई होगी। कहते हैं कि कैल्शियम का कंपाउंड ले लो कोई भी, मान लो कि मैंने कैल्शियम ही ले लिया। कहते हैं कि कैल्शियम कंपाउंड है, कैल्शियम कार्बोनेट ही ले लो, चलो ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट है, इसको जब रिएक्ट कराते हैं किसके साथ, डिल्यूट हाइड्रोक्लोरिक acid के साथ, तो दोस्तों जैसे ही अगर तो ये HCl के साथ रिएक्ट करेगा तो पता है क्या बनाएगा, कैल्शियम क्लोराइड बनाएगा, CaCl2 बनाएगा, प्लस जो है ना कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी इस रिएक्शन में, और कुछ मात्रा में जो है वो पानी भी निकलता है। तो पानी निकलता है तो हम इसको बैलेंस कर देते हैं, यहाँ पे दो लगा देंगे, ठीक है। तो इस रिएक्शन में कैल्शियम क्लोराइड बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है और पानी निकलता है। तो उसने पूछा कि कैल्शियम के कंपाउंड को रिएक्ट करते हैं डिल्यूट हाइड्रोक्लोरिक acid के साथ, तो प्रोड्यूस करता है एफरवेसेंस, और जो एफरवेसेंस का साउंड होता है ना वो किसका होता है, CO2 का होता है। तो कहता है कि ये गैस जो निकलती है ये मोमबत्ती को बुझा देती है, ये वाली भी। और कहते हैं कि कौन सा कंपाउंड बनता है, कौन सी गैस निकलती है, तो कंपाउंड बनता है कैल्शियम क्लोराइड और गैस निकलती है ये। अगर यही ना मैं कैल्शियम कार्बोनेट को Cl2 से रिएक्ट करता हूं तो दोस्तों कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनता है, जो कि ब्लीचिंग पाउडर है, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट को अगर आप Cl2 से रिएक्ट करते हैं ना तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनता है, प्लस आपके साथ इस रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है, और जो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है ना ये ब्लीचिंग पाउडर का काम करता है। किसका काम करता है, ब्लीचिंग करने के काम आता है, ठीक है, जैसे कि रंगों को फेड करने में, चढ़ाने में काम आता है, ठीक है। नेक्स्ट आखिरी स्लाइड है इस वीडियो की, और आज का मैंने डन कर दिया ऑलमोस्ट जो चीजें मैं आपको बताना चाहता था। Next video most probably acid base की लास्ट वीडियो रहेगी, जिसमें मैं ऑलमोस्ट बचे हुए सारे कंसेप्ट acid Base की और कुछ और केमिकल रिएक्शनों से जुड़े हुए क्वेश्चन और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मतलब कि जो आपके जितने भी पीछे ईटीटी से जुड़े हुए क्वेश्चन हुए हैं, जहाँ जो पूछे जा सकते हैं आगे, क्योंकि केमिस्ट्री ईटीटी में बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट के तौर पे लिया जा रहा है। पिछले एग्जाम्स में अगर आपने देखा हो तो 10 से 12 क्वेश्चन के करीब पूछे गए हैं, तो ज्यादा मेजर पार्ट जो वो केमिस्ट्री से पूछा गया, तो मैं थोड़ा डिटेल ही डिस्कस कर रहा हूं कि ताकि आपको वहां पे प्रॉब्लम ना आए। तो कुछ मेन acid, Base और सॉल्ट के सॉल्यूशंस की बात करते हैं, तो पेपर में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों। बैटरी acid क्या होता है? तो जो सल्फ्यूरिक acid है ना, H two S O four, वो बैटरी acid है। असल में मैं ये क्यों डिस्कस कर रहा हूं ना, परसेंटेज से जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्या 37.5 या फिर 38%, कहीं कहीं आपको 37.5% मिलेगा। 37.5% सल्फ्यूरिक acid का जो घोल होता है ना, वो बैटरी acid का काम करता है। अगर आप में से किसी को नहीं पता तो बैटरी acid क्या होता है वो मैं बता देता हूँ। पुराने जमाने में जैसे वो चार्जिंग वाली बैटरी आती थी, उस बैटरी में ना ऐसे नौ सेल बने होते थे, कितने कितने वोल्ट के, दो वोल्ट के। तो ये कंप्लीट जो है वो 12 वोल्ट की बैटरी होती थी। इस 12 वाली वोल्ट वोल्ट की बैटरी में ना ये सेल होते थे और यहाँ पे ना एक सॉल्यूशन भरा होता था। वो सॉल्यूशन बेसिकली क्या होता था, सल्फ्यूरिक acid का होता था। तेजाब भरते थे उसको ना, वो चार्ज होना बंद हो जाती थी। तो वो सैंतीस, साढ़े सैंतीस या अठतीस परसेंट भी आप कहीं कहीं लिख सकते हो, अलग अलग वैल्यू मिलती है, दोनों दोनों में से मिलती है ज्यादातर ना। तो वो बैटरी acid होता है। विनेगर क्या होता है? तो विनेगर होता है दोस्तों पांच से सात आठ परसेंट, कहीं पांच मिलेगा कहीं आठ मिलेगा। पांच से आठ परसेंट जो है वो इथेनोइक acid, पांच से आठ परसेंट इथेनोइक acid या फिर जिसको हम एसिटिक acid भी कहते हैं, इसका जो घोल है ना उसको विनेगर या सिरका बोला जाता है। टिंचर मैं अभी क्लास के स्टार्टिंग में ही पढ़ा के आया हूं आपको, iodine plus ethanol, iodine plus ethanol. अगर आपको इथेनॉल का फॉर्मूला नहीं आता तो मैं लिख देता हूं आपके लिए, C H three C H two O H, ये इथेनॉल का फॉर्मूला है। Ethanol is nothing but a drinking alcohol, जो पीने वाली अल्कोहल होती है, ये इथेनॉल तो प्योर हंड्रेड परसेंट होती है, पर इसमें मिला के इसको जो है वो अठतीस से बयालीस तरतालीस परसेंट के ऊपर जो है वो ड्रिंकेबल बनाया जाता है। ठीक है, ये ड्रिंकिंग अल्कोहल होती है। और इसकी कितनी मात्रा होती है तो वो भी मैं अगर मेंशन करूं यहाँ पे, तो ये आपका बेसिकली दो से सात परसेंट, दो से सात परसेंट जो वो आयोडीन जो है वो और इथेनॉल का घोल है उसको एंटीसेप्टिक टिंचर के तौर पे यूज किया जाता है। ठीक है, ब्रिन, ये मैं मेरी पिछली क्लास में डिस्कस करके आया हूँ, तीन परसेंट से लेके आपका छब्बीस परसेंट सोडियम क्लोराइड मतलब नमक, सोडियम क्लोराइड का जो घोल होता है पानी के साथ सोडियम क्लोराइड और पानी का जो घोल होता है उस घोल को ब्रिन या ब्राइन बोला जाता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये चीजें समझ में आई हैं, अच्छी लगी हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक इसको पहुंचाइए ताकि वो इसका फायदा ले सके, ठीक है। और अपने वैल्यूएबल कमेंट भी मुझे दीजिएगा, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट्स है तो वो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ, तब तक के लिए अलविदा, नमस्कार।